जय हो। आज हम एक टॉपिक लेकर आए हैं। अगर किसी का ऑरा नेगेटिव हो जावे, किसी का ऑरा बिगड़ जावे और ये लगभग 2-3 महीनों तक वो नेगेटिव ऑरा के अंदर जी रहा है, उसके बाद में क्या होता है मित्रों, भले ही उसके ग्रह अच्छे हो, भले ही उसका वास्तु अच्छा हो, लेकिन उसके साथ में कुछ भी पॉजिटिव घटनाएं नहीं होती है। क्योंकि ये सही है कि जो ग्रह होते हैं वो अपने फलों के हिसाब से हमारे साथ वैसी घटनाएं घटित करवाते हैं, लेकिन हमारी जो बॉडी है, हमारा जो माइंड है, ये अल्टीमेट एक मशीन है जो जिस स्वरूप में रहेगी, जिस ऑरा में रहेगी, हम वैसी घटनाओं को, हम वैसे ही घटनाक्रम को अट्रैक्ट करेंगे। अब कई लोग मेरे पास में आते हैं, जैसे कल ही मेरे पास एक व्यक्ति आया जिसके ग्रहों की दशा सही थी, लेकिन फिर भी वो कह रहा है कि पिछले 2-3 महीनों से मेरे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, मेरा मन ही नहीं करता है कि मैं लोगों से मिलूं, लोगों से बात करूं, कुछ भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। अब मित्रों, उसके ग्रह सही थे लेकिन उसका ऑरा बिगड़ चुका था। अब कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम लगातार कमियों पर फोकस करते हैं, हम लगातार शिकायतों में रहते हैं, तब हमारा ऑरा बिगड़ जाता है। और जब ये एक महीने से ज्यादा रहता है तब क्या होता है कि वो हमारी माइंड और बॉडी की ऐसी बनावट को क्रिएट कर देता है कि उसके बाद में एक के बाद एक, एक के बाद एक हमारे साथ नेगेटिव घटना ही होती है। तो बहुत जरूरी है कि जब हमारा ऑरा बिगड़ जाए और 1-2 महीने से ज्यादा बिगड़ा रहे तो हमें उसे बदलना बहुत जरूरी है। जैसे मित्रों, मेरे पास में वो व्यक्ति आया कुंडली लेकर, उसने जब मैंने उसकी कुंडली देखी सब कुछ ओके था, लेकिन जब मैंने उसका फेस और उसके जो बॉडी पोस्चर देखे वो बड़े नेगेटिव थे। मैंने उस व्यक्ति को कहा, आप एक काम करिए, आप 7-8 दिन कहीं घूम कर आइए। जिस जगह पर आप लगातार रह रहे हैं, जिन लोगों के बीच में आप लगातार रह रहे हैं, एक बार वहां से मोमेंटम को हटा दीजिए। एक बार आप कुछ नई जगह जाइए जहां माइंड पूरा रिलैक्स हो। मतलब होता क्या है, जब हम कंटिन्यू किसी एक चीजों पे फोकस करते रहते हैं, नेगेटिव चीजों पे, तो कंटिन्यू वो के वो टॉपिक हमारे ऑरा के अंदर रिकॉर्ड हो जाता है, फिर वो वैसी ही घटना करता है। अगर आप भी पिछले 1-2 महीने से ऐसा महसूस कर रहे हैं कि आपके साथ कुछ भी ठीक नहीं हो रहा है, तो सबसे पहला एक काम कीजिए, आप ब्रेक लीजिए, अपनी रूटीन लाइफ से ब्रेक लीजिए और कहीं घूमने जाइए। क्योंकि मित्रों, जब तक हम उस वेवलेंथ को, उस रिपीटेशन को नहीं तोड़ेंगे, तब तक कुछ बदलाव नहीं हो सकता है।
तो अगर आपका ऑरा नेगेटिव हो चुका है और पिछले 1-2 महीने में आपके साथ कुछ भी सही नहीं हो रहा है, तो सबसे पहला जो काम आपको करना है वो ये है कि आपको कहीं नई जगह जाना है, कुछ नए लोगों के बीच में जाना है। सारा जो रूटीन है आपका उससे बिल्कुल ब्रेक लेके बिल्कुल कहीं घूमने चले जाइए, चाहे कश्मीर जाए, चाहे दुबई जाए, चाहे मुंबई जाए, कहीं पे भी जाइए, नए लोगों के बीच में जाए, नई जगह पे जाए, ताकि उस रिपीटेशन को तोड़ा जा सके। कई बार क्या होता है कि हम चाहते हैं कि चीजें बदले, लेकिन हमारा माइंड जैसे उसको बांध दिया गया हो ना, वैसी स्थिति में वो आ जाता है। हम सिर्फ चाह कर रह जाते हैं, हम कर कुछ भी नहीं सकते हैं। तो उसका सबसे बढ़िया रेमेडी है कि आप उस जगह को चेंज कीजिए, आप कुछ नए जगह, नए लोगों के बीच में खुद को ले जाइए। ठीक है, ये ऑरा को बदलने का सबसे पहला तरीका है। और जब भी मित्रों आप इंट्रोवर्ट होते हो, देखिए बिजनेस के लिए या बाह्य कोई भी चीज के लिए आदमी जितना ज्यादा एक्सट्रोवर्ट होगा, जितना वो लोगों से कम्युनिकेट करेगा, वो उतना ज्यादा सक्सेसफुल होगा। तो होता क्या है कि जब हमारा ऑरा बिगड़ता है, हम सबसे पहले खुद को एक कमरे में बंद कर देते हैं। हम चाहते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों से ना मिले, हम कम से कम लोगों से मिले। हमारे अंदर एक भय हो जाता है, एक घबराहट हो जाती है। मैं आपको कहता हूं इसकी रेमेडी ये है कि आप खुल के बाहर जाइए, ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलिए, आप ज्यादा से ज्यादा सोशल हो जाइए। क्योंकि होता क्या है कि लोग ब्रेकअप पेन में डिप्रेस हो जाते हैं, खुद को एक रूम में पैक कर देते हैं। वो सबसे बड़ी गलती करते हैं, सबसे बड़ी गलती उनसे यही होती है। आप जब भी उदास हो, आप अकेला मत कीजिए, आप लोगों के बीच में जाइए। हो सकता है आपका माइंड उसको अलाउ नहीं करे, आपको महसूस हो कि मैं अकेला ही कंफर्ट हूँ, लेकिन आप लोगों के बीच में जाइए। आप जब लोगों के बीच में जाओगे, नए लोगों से मिलोगे, तब आपका ऑरा जो है ना वो नेगेटिव से कुछ कुछ पॉजिटिव हो जाएगा। तो दूसरा है कि आप खुद को अकेला ना करें। अगर आपका ऑरा नेगेटिव हो चुका है तो दूसरा जो स्टेप है वो ये है कि खुद को अकेला मत रखिए। जो भी लोग ब्रेकअप पेन में हैं, जो भी लोग डिप्रेशन में हैं, वो भी ये टिप समझ ले कि वो खुद को कभी अकेला नहीं रखे। फ्रेंड्स के बीच में जाइए, रिलेटिव के बीच में जाइए, ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शंस अटेंड कीजिए, शादी में जाइए, पार्टीज में जाइए, खुद को पूरा खोल दीजिए, ओपन अप कर दीजिए। तो आपका जो डिप्रेशन लेवल है, आपका जो नेगेटिव ऑरा है, वो सही होना हो जाएगा। तीसरा, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, अब देखिए जब आपका कोई रिलेशनशिप ब्रेकअप होता है, आप उदास रहते हैं, आपको भूख तक नहीं लगती है, 3-4 दिन आप अकेले रह जाते हैं, सैड सॉन्ग सुनते हैं। पर आपने कभी सोचा है जैसे फिल्मों के जो सेलिब्रिटीज हैं वो आज ब्रेकअप लेते हैं, अपने काम पर पूरे फोकस्ड होते हैं, फिर नई रिलेशनशिप में चले जाते हैं। आपने कभी सोचा है उनके लिए इतना इजी कैसे रह सकता है? उसका मेन की सीक्रेट है वर्कआउट। जो आदमी वर्कआउट करता है वो आदमी ज्यादा प्रैक्टिकल होगा। अगर आप वर्कआउट नहीं करते हैं तो आपका इमोशनल पार्ट ज्यादा एक्टिवेट रहेगा। तो इससे होगा क्या, अब आपका ब्रेकअप हो गया तो आप एकदम इमोशन में, नेगेटिव इमोशंस में कनेक्ट करेंगे, आपको दुखद महसूस होगा, आपको लगेगा मैं सैड सॉन्ग सुनूं, आपको लगेगा बस मैं दुखी रहूं, कोई मेरे दुख की बात सुने, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन अगर उस टाइम में आप जिम में जाए, आप वर्कआउट करें, तो क्या होगा, आपका इमोशनल पार्ट डीएक्टिवेट होगा और आपका प्रैक्टिकल पार्ट है वो एक्टिवेट होना शुरू हो जाएगा। और जब प्रैक्टिकल पार्ट आपका एक्टिवेट होएगा तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा कि मैं डिप्रेशन में हूं या मेरे साथ क्या हो रहा है। तो तीसरा स्टेप, जब आप नेगेटिव ऑरा में रहे तो आपको वर्कआउट करना है, आपको जिम जाके स्पेशली चेस्ट की एक्सरसाइज करनी है। हमारा साइंस क्या कहती है, हमारे इमोशंस का है हमारे हार्ट के पास में। जब आप चेस्ट की एक्सरसाइज करेंगे तो आपके इमोशंस कम होएंगे और आपका प्रैक्टिकल पार्ट एक्टिवेट होएगा। इसे ज्योतिष की दृष्टि से समझाता हूं। ज्योतिष कहता है एक चंद्रमा ग्रह है जो इमोशंस का कारक है, एक मंगल ग्रह है जिसमें इमोशंस नहीं है, जो प्रैक्टिकल है। तो जब आपके इमोशंस आपको ट्रबल करे तो हमेशा मंगल ग्रह को एक्टिवेट कीजिए। और मंगल ग्रह कहाँ है? वो व्यायाम के अंदर है, वो एक्सरसाइज के अंदर है, वो वर्कआउट के अंदर है। तो जब भी आपका ऑरा नेगेटिव हो गया, सबसे पहले जिम जाइए या कहीं पे भी जाके वर्कआउट कीजिए। आप जितना वर्कआउट करेंगे उतने ज्यादा आपका प्रैक्टिकल पार्ट एक्टिवेट होगा और आपका ऑरा इंप्रूव करेगा। फिर अगर आप अफोर्ड कर सके, अगर आपका ऑरा बिगड़ जाए और आप अफोर्ड कर सके तो राइट हैंड के अंदर कुछ गोल्ड का ब्रासलेट या गोल्ड का कड़ा पहनिए। अब ये कैसे काम करेगा मैं आपको बताता हूं। एस्ट्रोलॉजी कहते हैं कि जो भी डिप्रेशन होता है, जो भी नेगेटिव ऑरा होता है, वो होता है मेजरली शनि ग्रह के कारण। ठीक है। अब शनि ग्रह क्या करता है, आदमी को जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको थोड़ा सा स्लो कर देता है, उसको प्रॉपर नहीं रहने देता है। अब होता क्या है, जब बॉडी में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन नहीं जाएगा तो ब्रेन जो है वो रिफ्रेश महसूस नहीं करेगा। अब वो ब्रेन रिफ्रेश महसूस नहीं करने के कारण आप उदास रहेंगे, आपकी सोच शिकायतों में चली जाएगी, आप अच्छा महसूस नहीं करेंगे। तो राइट हैंड में जब आप कोई व्यक्ति गोल्ड पहनता है, देखिए कोई भी परंपरा हमारी ऋषियों की बनाई हुई है, उसके पीछे बहुत साइंटिफिक लॉजिक है। शायद आपको लगता है कि 10 में से 5 लोग गोल्ड का ब्रासलेट या कड़ा पहनते हैं, आपने कभी इसके लॉजिक को नहीं समझा होगा। ये लॉजिक इसके लिए है कि जब व्यक्ति स्लो हो जाता है, जब व्यक्ति को लगता है कि मैं नेगेटिव हो रहा हूं, मुझे अकेला रहना है, मेरे अंदर इंटरेस्ट नहीं है, मेरे अंदर शक्ति नहीं है, तब ये क्या है कि व्यक्ति को एक्टिवेट करता है कि नहीं तुम उठो, तुम लोगों के बीच में जाओ, तुम लोगों से बात करो।
ये चीज है। तो इसका चौथा स्टेप है कि आप एक राइट हैंड में गोल्ड, कुछ भी गोल्ड पहन ले, जो भी अगर आप अफोर्ड कर सके तो गोल्ड पहने, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सके तो यहाँ पे आप कॉपर भी धारण कर सकते हैं, सिल्वर नहीं कॉपर, कॉपर भी धारण कर सकते हैं, क्योंकि सिल्वर व्यक्ति को स्लो करता है, शांत करता है। जब बीमारी होती है तब सिल्वर धारण करने को कहा जाता है, और जब कुछ एक्टिवेट करना हो तब गोल्ड और कॉपर यूजफुल है। तो ये चौथा स्टेप है। जब आपका ऑरा बिगड़ जाए तो फर्स्ट स्टेप है कि आप कहीं बाहर घूमने चले जाइए। सेकंड स्टेप है बिल्कुल अकेले मत रहिए, लोगों के बीच में जाइए, खुद को पूरा ओपन अप कीजिए, लोगों से बात कीजिए। थर्ड है वर्कआउट शुरू कीजिए, क्योंकि वर्कआउट आपके ब्लड फ्लो को इम्प्रूव करेगा, वर्कआउट आपके ब्लड फ्लो को इम्प्रूव करेगा। और फोर्थ, राइट हैंड के अंदर आप गोल्ड या कॉपर धारण करें, इससे भी आपका ब्लड फ्लो इम्प्रूव होगा। तो मित्रों, एक्चुअली हम इस बॉडी और ब्रेन की साइंस को समझ जाए तो बहुत सब कुछ हम अपने हाथ में ले सकते हैं, बहुत कुछ हम बदल सकते हैं। देखिए, मेरे गुरुजी Virat गुरुजी वो एक चीज कहते थे कि अगर समस्या है तो समाधान होगा ही। इसलिए अगर आपको लाइफ में कुछ भी बदलना है तो कभी ये मत समझिए, कभी ये मत मानकर चलिए कि मेरे साथ यही होना है, यही मेरी डेस्टिनी है, या यही मेरे ग्रह है, या मेरे कर्म शायद ऐसे ही है। कुछ भी बिलीव मत कीजिए, अपने अंदर इतना गहरा विश्वास कीजिए कि सब कुछ बदला जा सकता है। परसों मुझे किसी व्यक्ति ने पूछा कि भक्तांबर की ये गाथा करने से क्या पैसा बढ़ सकता है, या अमुक गाथा करने से क्या हेल्थ इंप्रूव हो सकती है। मित्रों, मंत्र <coughs> दो तरीके से काम करते हैं। एक उनकी पर्टिकुलर बनावट होती है, एक उनकी पर्टिकुलर बनावट होती है जो उस ऊर्जा को अट्रैक्ट करती है। मसलन जैसे ओम सुम शुक्राय नमः, ये शुक्र की ऊर्जा को अट्रैक्ट करेगी। शुक्र है कि आप अच्छा फील करें, शुक्र है कि आप स्टाइलिश बने, शुक्र है आप लोगों से घुले मिले, बराबर। तो हर मंत्र की जो बनावट होती है, जो उसमें बेसिक मंत्र सेलेक्ट किए जाते हैं, वो पर्टिकुलर उस एनर्जी से अलाइन करते हैं, ठीक है। लेकिन क्या सिर्फ उस एनर्जी का आह्वान कर से आप उस एनर्जी से कनेक्ट हो जाएंगे? जैसे मान लीजिए लक्ष्मी मंत्र है, कोई भी ओम ह्रीं क्लीम अरहम नमः, मान लीजिए एक लक्ष्मी का मंत्र है, ठीक है। तो क्या मैं 100 जनों को ये मंत्र करने को कहूं तो क्या 100 ही जने उस लक्ष्मी के ऊर्जा को कनेक्ट कर लेंगे, अट्रैक्ट कर लेंगे? शायद नहीं। ये सिर्फ एक की है, लेकिन इसके पीछे क्या काम करेगा? इसके पीछे आपका will power काम करेगा, आपकी श्रद्धा काम करेगी।
इसलिए जब भी आप कोई मंत्र या कोई रेमेडी करने बैठे तो सबसे पहले आपके अंदर इतना गहरा विश्वास होना चाहिए कि ये मंत्र के अंदर इतनी शक्ति है कि ये मेरी परिस्थितियां बदल देगा, जो मैं चाहता हूं ये उसको अचीव करवा देगा। कई बार लोग कहते हैं कि हमारे बच्चे जब नजर या उनको बीमारी कुछ होती है तो हम नवकार मंत्र गिनते हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन हम किसी अदर जाति अदर धर्म के पास जाते हैं, वो कुछ ऐसे ऐसे करते हैं, उससे फर्क पड़ जाता है। ऐसा क्यों? मित्रों, हर मंत्र काम करता है जिसके लिए वो बनाया गया है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम जो हमारे धर्म का मंत्र है उसको बहुत नॉर्मल लेते हैं कि भाई ये तो हम रोज फेरते ही है, ये तो रोज हम करते ही हैं। तो जब हम किसी चीज को नॉर्मल लेते हैं तब वो इतना काम नहीं करता, हमारी श्रद्धा उससे इतनी गहरी नहीं जुड़ती है। लेकिन जब हम किसी चीज को बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मानते हैं कि नहीं ये तो बहुत चमत्कारिक है, इससे तो होगा ही होगा, तब वो मंत्र काम करना शुरू कर देता है। तो जब मुझे पूछा गया कि भक्तांबर की ये गाथा करने से क्या हेल्थ इंप्रूव होती है, मैं कहता हूं होती है। उस गाथा में जो संरचना की गई है शब्दों की, वो हेल्थ की ऊर्जा को अट्रैक्ट करती है, या जो पैसों की गाथा है वो पैसों की ऊर्जा को अट्रैक्ट करती है। लेकिन आपके अंदर भी तो उतनी श्रद्धा होनी, आपके अंदर उतना गहरा विश्वास होना। जब आपके अंदर विश्वास होगा तो आप बदल पाएंगे। प्रॉब्लम क्या है कि लोग कोई भी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, ठीक है, और फिर वो कहते हैं कि मेरी ये प्रॉब्लम है, क्या ये बदली जा सकती है? वो एस्ट्रोलॉजर उसे जब रेमेडीज देता है तो वो कहते हैं ये तो मैंने कर लिया। जैसे किसी की शादी नहीं हो रही है, एस्ट्रोलॉजर कहता है कि काम करिए, आप पीपल के पेड़ के नीचे 27 दिन तक दीपक जला दीजिए। तो सामने वाला कहता है ये तो मैंने कर लिया। एस्ट्रोलॉजर फिर कोई रेमेडी देता है तो वो कहता है कि ये तो मैंने कर लिया। मित्रों, आपने रेमेडी की, लेकिन क्या वो श्रद्धा से की? क्या आपके अंदर उतना गहरा विश्वास था क्या? क्योंकि देखिए, चाहे मंत्र हो चाहे रेमेडी हो, कुछ भी हो, हर गुरु अपने शिष्य को एक ही चीज कहता है, इस पे विश्वास रखना। जब हमारे गुरु ने हमको मंत्र दिया तो उन्होंने ये कहा कि इस मंत्र में मेरी सारी शक्ति मैं समेट के तुम्हें दे रहा हूं, उसको उतने रेस्पेक्ट से करना तो ये सिद्ध होएगा। तो जब भी आप कोई चीज कर रहे हैं, कोई भी चीज रेमेडी कर रहे हैं, जब आपके सामने कोई समस्या है तो सबसे पहले आपके अंदर ये गहरा विश्वास होना चाहिए कि मैं इसे बदल दूंगा, मैं अपनी समस्या का समाधान खोज लूंगा और खोज के उसको सॉल्व कर लूंगा। जब इतना गहरा विश्वास आपके अंदर होगा तो ये चीजें काम करेगी। अब बात आती है नेगेटिव ऑरा की।
अब नेगेटिव ऑरा हो गया, आप 3 महीने से नेगेटिविटी में जी रहे हैं, आपको सब कुछ अजीब लग रहा है, आपका कुछ भी मन नहीं हो रहा है। अब उसको आप सोचो कि 1 मिनट में या 1 घंटे में वो बदल दूं, ये नहीं होगा। इसके लिए आपको अपने अंदर का पुरुषार्थ जगाना होगा। रास्ते मैंने आपको बता दिए, लेकिन आपको अपने अंदर का पुरुषार्थ जगाना होगा। और देखिए, जहां चाहा है वहां राह है। अगर कोई डिटर्मिनेशन के साथ में कोई चीज करना चाहे तो कहते हैं सारी कायनात है ना उसको फॉलो करती है, उसको सपोर्ट करती है। जब मैं ये टिप्स दे रहा हूं कि जब आपका ऑरा नेगेटिव है तो आप उस जगह को छोड़ के थोड़े दिन बाहर घूम आइए, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो नेगेटिव ऑरा में है ना उसको ये बहुत मुश्किल लगेगा, ठीक है ना। इसलिए डिटर्मिनेशन की जरूरत है। जब मैं आपको कहता हूं कि आपका मूड ऑफ है तो आप खुद को पैक मत कीजिए, अकेला मत बैठिए, फ्रेंड्स के बीच में जाइए, रिलेटिव्स के बीच में जाइए, सोशल फंक्शंस में जाइए, शादियों में जाइए। तो ये उस व्यक्ति के लिए मुश्किल है, लेकिन अगर उसको अपनी समस्या का समाधान करना है तो उसको ये करना चाहिए। अब कोई आदमी उदास है, टूटा हुआ है या ब्रेकअप पेन है या व्हाटएवर भी, अब उसको कहूँ कि तुम जाके वर्कआउट करो, उसको तो जीवन बड़ा ही नीरस लग रहा है। अब वो कहेगा कि मैं वर्कआउट करने का मेरा मन ही नहीं हो रहा है, मुझे कुछ चाहिए ही नहीं तो मैं क्यों करूं। लेकिन उसको ये समझना है कि मैं एक समस्या से गुजर रहा हूं, मेरा ऑरा बिगड़ चुका है, मैं डिप्रेशन लेवल में जा रहा हूं, तो मुझे यहां से इंप्रूव करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे डिटरमाइन होना पड़ेगा। और फिर ये टिप, ये जो आप कह रहे हैं, ये एक नेचुरल एक्टिवेशन है जो हमारे ऋषियों ने बताया है कि जब भी आप अपने will power को बढ़ाना चाहे तो राइट हैंड के अंदर सोने का या कॉपर का कोई कड़ा या कोई ब्रासलेट धारण कर दीजिए। इसके अलावा हमारे आयुर्वेद में भी काफी चीजें दी हुई है। देखिए होता क्या है, जब आप स्लो होते हैं, जब आप खुद में एनर्जी फील नहीं करते हैं, तो आयुर्वेद में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आपके ब्लड फ्लो को इम्प्रूव कर सकती है। मसलन जैसे दालचीनी जो हम चाय के मसाले में मिक्स करते हैं, वो बहुत गर्म होता है, अगर आपकी बॉडी को सूट हुए तो आप दालचीनी का उपयोग कीजिए। जैसे लहसुन है, कई आयुर्वेद के जो डॉक्टर है या जो आयुर्वेद के जानकार है वो कहते हैं कि सर्दी सर्दी के अंदर लहसुन को खाना चाहिए। ये क्या है, एंटीऑक्सीडेंट है, ये आपके खून को भी प्योर करता है, आपके ब्लड फ्लो को भी सही करता है, ये चीज है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप एंजाइटी फील कर रहे हैं, आप डिप्रेशन फील कर रहे हैं या आप नेगेटिविटी में हैं तो उसका कोई इलाज नहीं है, आपको उससे गुजरना पड़ेगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ये अधूरी सोच है, आपका ज्ञान अधूरा है। जहां समस्या है वहां समाधान है, ये मानकर चलिए। तो आयुर्वेद जो है उसके अंदर ऐसी कई औषधियां है जो आपके माइंड को जो आपके माइंड को फ्रेशनेस में लेके आ सकती है, डिप्रेशन से फ्रेशनेस में लेके आ सकती है। तो इस चीज को आप किसी आयुर्वेद से जाने जो आपके परिचित हो, तो वो आपको काफी इंप्रूवमेंट में लेके जा सकते हैं। मतलब ये डायरेक्ट कनेक्टेड नहीं है, लेकिन आपका बिगड़ा हुआ ऑरा कुछ औषधि या कुछ घरेलू उपाय से उसे इंप्रूव किया जा सकता है। बस जरूरत है एक डिटर्मिनेशन की और एक विश्वास की कि हाँ ऐसा हो सकता है। तो मित्रों, ये 5 इजी स्टेप्स बता रहा हूं उन लोगों के लिए जो 2-3 महीनों में लगातार नेगेटिव घटनाओं से गुजर रहे हैं, ठीक है, या 2-3 महीनों से वो डिप्रेशन को फेस कर रहे हैं, वो खुद को डिप्रेस फील कर रहे हैं, चाह कर भी उनके साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। तो ये 5 स्टेप जो है वो करे और पूरी श्रद्धा से करे तो यकीनन उनको बेनिफिट मिलेगा, उनका ऑरा चेंज होगा। और फिर जब आपका ऑरा चेंज होगा तब सारी रेमेडीज काम करेगी। फिर जो कहते हैं ना कि ज्योतिष ने कहा ये करो, फिर आप कीजिए, क्योंकि नेगेटिव ऑरा में सारे ब्लॉकेज होते हैं, आपके साथ कुछ भी काम नहीं करेगा। लेकिन जब आप पॉजिटिव ऑरा में होते हैं तब सब कुछ आपके हिसाब से काम करता है, सब चीजें आपके हिसाब से होती है। तो मित्रों, अगर आप इस समस्या को फेस कर रहे हैं, ये 5 इजी स्टेप्स है, इनको फॉलो कीजिए, आपको डेफिनेटली बेनिफिट होगा। धन्यवाद।